Hey everyone, welcome to exam Gurukul. आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं infinitive के बारे में। अब ये infinitive क्या है? है तो एक verb का ही ट्रांसफॉर्मेशन, तो इसलिए हमें verb के पास जाना होगा। verb को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, एक तो है फाइनाइट वर्ब्स और दूसरा पार्ट है इसका नॉन फाइनाइट वर्ब्स। अब ये फाइनाइट और नॉन फाइनाइट क्या है? जैसे आपने पढ़ रखा है verb का काम क्या होता है, एक्शन और स्टेट दिखाना, वो काम सारी फाइनाइट वर्ब्स करती हैं। नॉन फाइनाइट verb ये काम नहीं करती, इसीलिए फाइनाइट verb को आप कह सकते हैं वर्किंग डिपार्टमेंट है वो, और नॉन फाइनाइट verb से एक तरीके से non working department. Finite verb क्या है इसको समझना बहुत आसान है, ऑलरेडी इस पर वीडियो बन चुकी है, एक बार ज़रा नज़र डाल लेते हैं। देखिए फाइनाइट verb के टू टाइप्स होते हैं, मेन verb और हेल्पिंग verb. मेन verb की टू सब कैटेगरीज हो गई, ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव, ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। हेल्पिंग वर्ब्स की भी थ्री सब कैटेगरीज हैं, प्राइमरी ऑक्सिलरी, मॉडल ऑक्सिलरी और semi modal auxiliaries. Modal verbs पे काफ़ी वीडियोस मैंने बनाई हैं जो मुझे इंपॉर्टेंट लगी हैं, लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि इन्हें फाइनाइट क्यों बोलते हैं। देखिए फाइनाइट का मतलब होता है लिमिटेड, बाउंड कर देना, क्योंकि ये टेंस और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदलती रहती हैं। जैसे सब्जेक्ट है यहाँ पर सिंगुलर ही, तो उसके साथ आई है verb goes, he goes to market. अब सब्जेक्ट को अगर हम प्लूरल कर दें जैसे कि दे, तो verb को चेंज होना पड़ा है, दे गो टू मार्केट। इसी तरीके से इस सेंटेंस को अब हम पास्ट में ले जाकर बनाएं, दे वेंट टू मार्केट, तब भी verb को ही चेंज होना पड़ा है, यानी कि verb लिमिटेड है टेंस के अकॉर्डिंग और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। अब इसी सेंटेंस को फ्यूचर बनाएं, they will go to market, तब भी verb को ही चेंज होना पड़ा है। अब इन सभी sentences में फ़र्क किस पर पड़ा है, किसको बाउंड किया गया है, किसकी लिमिटेशंस बनाई गई हैं, सिर्फ verb की कि भाई टेंस के अकॉर्डिंग बदलो और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग बदलो, इसलिए इन्हें फाइनाइट वर्ब्स कहा जाता है। यानी कि सेंटेंस में कोई नहीं बदलता, ना तो सब्जेक्ट बदलता है ना ही object, adjective, adverb, conjunction, preposition, कुछ भी नहीं बदलता, सिर्फ और सिर्फ verb को ही बदलना पड़ता है। अब verb हो गई बहुत परेशान, उसने कहा ठीक है मुझे बहुत बदल लिया, अब मैं भी सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनूंगी, मैं भी एडजेक्टिव और एडवर्ब की तरह आऊँगी, फिर मुझे बदल के दिखाओ। तो इसलिए verb ने लिया अपना एक ट्रांसफॉर्मेशन, उसे कहा गया नॉन फाइनाइट वर्ब्स, यानी कि आप उसको बाउंड नहीं कर सकते, that's why it is called non finite verb. इसकी तीन कैटेगरीज हैं, infinitive, gerund and participle. आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ infinitive के बारे में, एक एक करके इनको समझेंगे। सबसे पहले देखते हैं infinitive के टू टाइप्स होते हैं। पहला है To infinitive जिसके साथ टू आता है। दूसरा है Bare Infinitive जो बिना टू के आता है। अब क्या आता है? base verb. ज़रा समझते हैं एक एक करके। अब ये base verb क्या है? जिससे सारी verb की फॉर्म बनती है, कहीं से तो बनी होंगी ना वो, उसका बेस क्या है? जहाँ से verb उठाई है वो base verb कहलाती है। देखिए ऐसे समझते हैं, संस्कृत में आपने रूप पढ़े होंगे क्रिया धातु के, पठती पठत पठंती, याद आया कुछ? वो पठती पठत पठंती हम वाक्य में यूज़ करते हैं, लेकिन वो बने किससे हैं? पठ धातु से, राइट। जो पठ धातु है वही base verb है। ऐसे ही इंग्लिश में भी होता है। अब इसे समझने के लिए ज़रा एक चार्ट देखिए आप, मैंने यहाँ पर बनाया है कैसे verb फॉर्म होती है, क्योंकि ये वी वन की तरह ही लगती है। कई बार हम इसे वी वन ही प्रोनाउंस कर देते हैं कि भाई वी वन लगाइए। बस Infinitive बनाने के लिए आपको क्या करना है, टू के साथ base verb रख देनी है, तो वो हो जाएगा To Infinitive, और जब टू हटा देंगे तो Bare Infinitive हो जाएगा। लेकिन पहले समझिए base verb क्या है। अब जैसे गो है, गो सेम लग रहा है आपको वी वन में, गो ही लग रहा है। पास्ट में ये वेंट हो गया, पास्ट Participle इसका गॉन है, सिंगुलर के साथ गोज आता है और I N G लगाया तो गोइंग हो गया। इसी तरीके से हैव का भी है, बिल्कुल सेम प्रोसीजर में ये verb फॉर्म होती है। इसी तरीके से डू का भी है, do, did, done, does, doing. इसी तरीके से कोई और verb आप लेंगे, ईट, तो ईट का वी वन है ईट, सेकंड है एट, थर्ड है ईटन, फोर है ईट्स और फाइव है ईटिंग। अभी भी कोई फ़र्क नहीं दिख रहा होगा कि मैम सेम तो है base verb और वी वन। अब ज़रा बी की देखिए, दिख यहाँ पर बी रहा है लेकिन प्रेजेंट में क्या है आर एम, पास्ट में वॉज वर, और थर्ड फॉर्म जब बनी है तो बी की ही बनी है बिन, और फोर्थ ध्यान से देखिए इज है सिंगुलर के साथ और बीइंग, बी में आई एन जी लगा है, base verb में आई एन जी लगा है यहाँ पर बीइंग। क्लियर? तो चलिए अब एग्जाम्पल्स देखते हैं, ये तो हुई बात अलग। अब एज अ सब्जेक्ट Infinitive कैसे आता है? मैंने कहा था ना Infinitive फॉर्म में verb क्या काम करेंगे, सब्जेक्ट की तरह आएँगे। ये सेंटेंस देखिए, he is a good boy, इसमें सब्जेक्ट क्या है, ही। इस किसके लिए आया है, इज verb है, इज आया है ही के लिए, ही तो सब्जेक्ट है, क्लियर है। अब देखते हैं Infinitive कैसे सब्जेक्ट की तरह काम करता है। To walk is a good habit, टहलना एक अच्छी आदत है। अब यहाँ पर इज क्या अच्छी आदत है, टहलना, सब्जेक्ट बता रहा है। भाई सेंटेंस तो सब्जेक्ट से ही स्टार्ट होता है और verb है इज, वो किसके लिए आया है, टू वॉक के लिए। दूसरा एग्जाम्पल देखिए, to err is human and to forgive is divine. मैंने यहाँ पर अ प्रोनाउंस किया है, देखिए ये एर नहीं बोला जाता, ब्रिटिश इंग्लिश में इसे प्रोनाउंस किया जाता है अ, यानी छोटे अ से अनार। अब आप Infinitive पहचान सकते हैं, to walk, to err, to forgive. इस लाइन का मतलब तो मैं आपको बता दूं, गलती करना मानव का स्वभाव है और क्षमा करना ईश्वर का स्वभाव है।
अब एज एन ऑब्जेक्ट infinitive कैसे आता है? I want to go to Paris, मैं पेरिस जाना चाहती हूँ। ऑब्जेक्ट का पता कैसे लगाएंगे? I want what, मैं क्या चाहती हूँ? टू गो। ओके, दूसरा सेंटेंस देखिए, she loves to sing, वह गाना पसंद करती है। चलिए ऑब्जेक्ट ढूंढते हैं। I want what? To go. She loves what? To sing. समझ आया? मैं क्या चाहती हूँ? जाना। वह क्या पसंद करती है? गाना। To go, to sing infinitive है, आपने पहचान लिए, एज एन ऑब्जेक्ट आए हैं, ठीक है। अब देखते हैं infinitive एज एन एडजेक्टिव कैसे काम करता है। Do you need anything to eat? क्या आपको कुछ खाने के लिए चाहिए? एनीथिंग, एनीथिंग यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट की तरह आया है और टू ईट उसको मॉडिफाई कर रहा है, यानी एडजेक्टिव का काम कर रहा है। क्लियर है? दूसरा सेंटेंस देखिए, I bought some chocolates to eat. मैंने कुछ चॉकलेट्स खाने के लिए खरीदी। चॉकलेट किस लिए? खाने के लिए। ओके, चॉकलेट को मॉडिफाई कर रहा है टू ईट, तो यहाँ पर infinitive एडजेक्टिव का काम कर रहा है। तो चलो अब देखते हैं यही infinitive एडवर्ब की तरह कैसे काम करता है। एडवर्ब जो verb को मॉडिफाई करे। He came here to study, वो यहाँ पढ़ने के लिए आया है, यानी स्टडी करने के लिए। तो वो यहाँ क्यों आया है? He came why? To study. Adverb, verb को मॉडिफाई कर रहा है। I went there to help you, मैं वहाँ आपकी हेल्प के लिए गया था। तो मैं वहाँ क्यों गया था? आपकी हेल्प के लिए। क्यों का आंसर किससे मिल रहा है? टू हेल्प। तो टू हेल्प क्या है? एडवर्ब है, verb को मॉडिफाई कर रहा है। तो चलिए सिर्फ infinitive को पहचानने की प्रैक्टिस करते हैं। बहुत सारे sentences हैं, बस प्रैक्टिस करते जाइए। To give advice is easy, advice देना आसान है। टू गिव हो गया infinitive. इसी सेंटेंस को ऐसे भी लिख सकते हैं, it is always easy to give advice. तो इस सेंटेंस में पहचानिए कौन सा infinitive है। दूसरा देखिए, to swim in that lake may be dangerous, उस लेक में तैरना खतरनाक हो सकता है। अब इस सेंटेंस को ऐसे भी लिखा जा सकता है, it may be dangerous to swim in that lake. To tell the truth is always right, सच बोलना हमेशा ही सही होता है। इस सेंटेंस को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, it is always right to tell the truth. अब सभी सेंटेंस में आप जो infinitive है उन्हें पहचान ही गए होंगे। पहले में देखिए टू गिव, दूसरे में टू गिव बीच में आया है, to swim, to swim, to देखा और base verb देखी, समझ गए ये infinitive है। टू टेल। बहुत सारे sentences हैं, बस प्रैक्टिस करते जाइए। To be और not to be, that is the question. To be infinitive, फिर नॉट के बाद आया है टू बी, दो बार infinitive. To stop the car suddenly can not be a good move, अचानक से गाड़ी रोकना एक अच्छा मूव नहीं है। To stop infinitive.
है ना कितने इंटरेस्टिंग sentences. दूसरा देखिए, अब नॉट के साथ आए हैं। I decided not to go to London, मैंने लंदन ना जाने का डिसाइड किया। He asked me not to be late, उसने मुझे देर से ना आने के लिए कहा। तो to go, to be, infinitive. बस ऐसे ही पहचानते जाइए। अगला सेंटेंस देखते हैं। Doctor forbade him to eat fat, doctor ने उसे फैट खाने से मना किया है। खाने से, टू ईट, infinitive. टू के साथ आपको base verb देखनी और पहचान लीजिए। He refuse to look at the picture, to look, उसने पिक्चर की तरफ देखने से मना कर दिया। Shalini failed to complete the task, Shalini task पूरा करने में फेल हो गई। To complete, infinitive. I want to make a toast, मैं एक टोस्ट बनाना चाहती हूँ। I want what? To make, to make, infinitive. The children need a garden to play in, the children need a garden, बच्चों को एक गार्डन की ज़रूरत है, किस लिए? टू प्ले इन, खेलने के लिए, to play, infinitive. I don't have anything to wear, मेरे पास पहनने के लिए कुछ नहीं है। लड़कियों का यही बहाना रहता है जब पार्टी में जाने का नंबर आता है तो उनकी सारी ड्रेसेस बेकार हो जाती हैं। Would you like something to eat, क्या आप कुछ खाने के लिए लेना चाहेंगे? टू ईट, टू वेयर, दोनों infinitive है। आई होप आप पहचान गए होंगे। It is good to talk, बात करना अच्छा है। देखिए जब हमें सब्जेक्ट नहीं मिलता ठीक से तो हम इट से सेंटेंस बना देते हैं ना, इट को सब्जेक्ट बना देते हैं। तो यहाँ पर टू टॉक आया है as an object. To talk is good, अब इसको सब्जेक्ट भी बना सकते हैं, बात करना अच्छा है। कोई भी verb लीजिए, base verb, उसके साथ टू लगाइए, आप infinitive यूं बना सकते हैं। It is important to be patient, ये बहुत ज़रूरी है क्या होना, to be patient. To be यहाँ पर infinitive है। To be patient is important, इस सेंटेंस को ऐसे भी बना सकते हैं। बस आपको तो infinitive देखना है, टू बी, आप बस infinitive पहचानते चाहिए। I am happy to be here, infinitive पहचानिए, टू बी। अब इन सभी sentences में देखिए verb कैसे सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की तरह आकर राज कर रही है, कोई उसे अब चेंज नहीं कर सकता, बाउंड नहीं है ना, Non finite verbs. देखते जाइए कैसे कैसे sentences में हमें infinitive देखने को मिलेगा। टू टू वाले में भी, this soup is too hot to eat, ये सूप इतना गर्म है कि खाया नहीं जा सकता। She was too tired to work, वो इतनी थकी हुई है कि काम नहीं कर सकती।
टू ईट, टू वर्क दोनों ही Infinitive की तरह यूज़ हुए हैं। अब देखिए और किस टाइप के sentences में आपको मिलेगा infinitive. I know how to play guitar, मैं गिटार बजाना जानता हूँ। Do you know how to ride a bike, क्या तुम्हें बाइक राइड करनी आती है? टू राइड, टू प्ले दोनों ही Infinitive की तरह यूज़ हुए हैं। तो सेंटेंस किसी भी टाइप के हो सकते हैं, बस आपको Infinitive पहचानना आना चाहिए। क्लियर है? इसमें आप कोई चेंज नहीं कर सकते, ना सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ना ही tense के अकॉर्डिंग। अगर ये पॉइंट क्लियर है तो अब चलते हैं Bare Infinitive की तरह। अब यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा? टू देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ base verb देखने को मिलेगी। जब आप To Infinitive यूज़ कर रहे थे तब आप टू लगा रहे थे, और विदाउट टू यानी कि Bare Infinitive. जितने भी मॉडल वर्ब्स हैं उन सभी के साथ Bare Infinitive यूज़ होता है। You may go now, go क्या है? Bare Infinitive, टू नहीं आया ना। I can not do that, मैं ये नहीं कर सकता। Do, bare infinitive. He should complain about that, उसे इसके बारे में कंप्लेन करनी चाहिए। Complain. I will call you, call, bare infinitive. You need not worry, तुम्हें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। Worry, bare infinitive. Last video में सीखा है कि नीड और डेयर के साथ Bare Infinitive आएगा as a modal verb. He dare not come here, वो यहाँ आने की हिम्मत नहीं कर सकता। कम, Bare Infinitive. ठीक है, अब लेट वाले sentences में देखते हैं, हमेशा ही हमेशा Bare Infinitive यूज़ होता है। लेट हिम गो, उसे जाने दो। लेट हिम टू गो कभी नहीं होता, हमेशा लेट के साथ base verb ही आती है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ Bare Infinitive यूज़ होता है। Let us go to market, चलो मार्केट चलें यानी बाज़ार चलें। यहाँ भी गो Bare Infinitive की तरह यूज़ हुआ है। Let me write the letter, मुझे पत्र लिखने दो। ठीक है, लिखने दो, यहाँ भी राइट, टू राइट नहीं आया ना, देखिए सिर्फ और सिर्फ Bare Infinitive यूज़ हुआ है। लेट अस प्ले, चलो खेलें, यहाँ भी Bare Infinitive यूज़ हुआ है, प्ले। क्या आप इसको प्लेड कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं? नहीं, क्योंकि ये चेंज होते ही नहीं है, Non finite Verbs हैं। Go, go, write, play change कर सकते हैं लेट के साथ, तो करके दिखा दीजिए। और देखिए Bare Infinitive कहाँ कहाँ देखने को मिलेगा। हैड बेटर के साथ हमेशा ही हमेशा Bare Infinitive आता है। अभी हैड बेटर क्या है? जब हम ये बोलते हैं कि बेहतर होगा ऐसा कर लो, वरना ऐसा हो सकता है, उस सेंस में we had better take some warm clothing, अच्छा होगा हम कुछ गर्म कपड़े अपने साथ रख लें। टेक आया ना, तो टेक यहाँ पर Bare Infinitive है। She had better ask him not to come, उसे उसे ना आने के लिए कह देना चाहिए। इसका मतलब समझ रहे हैं, बेहतर होगा वो उसे ना आने के लिए कह दे, अदरवाइज उसके बाद वो कोई ड्रामा करे या कुछ करे। इस सेंस में we had better reserve a room in the hotel. अच्छा होगा कि हम होटल में कोई रूम रिजर्व कर लें, उसके बाद हो सकता है होटल सारे भर जाएं, कोई रूम ही ना मिले। You had better give me your address. बेहतर होगा कि आप मुझे अपना एड्रेस दे दें। अब कुछ sentences ऐसे भी हम बोलते हैं जहाँ लगता तो ऐसा है कि हम कोई क्वेश्चन पूछ रहे हैं, पर एक्चुअल में हम कोई क्वेश्चन नहीं पूछ रहे होते, उसका कोई आंसर होता ही नहीं है। Why wait until tomorrow, कल तक का इंतज़ार क्यों, अभी करो। तो ऐसे sentences में हमेशा base verb आएगी, यानी bare infinitive. Why not ask him now, उससे अभी क्यों नहीं पूछते। Why not buy new shoes, नए जूते क्यों नहीं खरीद लेते, ये तो फट गए हैं। ऐसे बोलेंगे ना तो यहाँ कोई क्वेश्चन थोड़ा ना पूछ रहे हैं। Why walk when we can go in the car, अरे पैदल क्यों चलना जब हम कार में जा सकते हैं। तो उस जगह भी हम सिर्फ और सिर्फ Bare Infinitive यूज़ करेंगे। सभी जगह Bare Infinitive यूज़ हुआ है, आपने पहचान भी लिया होगा, लास्ट सेंटेंस में तो दो बार आया है। क्लियर है गाइस? वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक comment share करके बताएं और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, good bye, take care. And आपने वीडियो लास्ट तक देखी है तो उसके लिए thank you so much guys.